हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे इस चैनल में जिसका नाम है मदर डॉटर कुकिंग शो। आज मैं आपके लिए फिर लेकर आई हूँ एक हेल्दी और tasty recipe जो कि बहुत ही कम टाइम में बनने वाली है। तो चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं। तो ये हमने पहले शकरकंदी ले ली है कुछ, इसको ratalu भी बोलते हैं। अब इसे हम थोड़ा स्टीम कर लेंगे 10 से 15 मिनट के लिए, इस तरह से ढककर, जिससे अच्छे से पक भी जाएगी और इसकी स्किन भी हम आराम से अलग कर सकते हैं। तो ये हम इस तरह से चाकू लगा के या स्टिक से इसे देख लेंगे कि ये पक चुकी है। पकने के बाद इसे हम अलग कर लेंगे इस तरह से। अब हम थोड़ा इसको ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद इसकी स्किन हम अलग निकाल लेंगे। अब इसे हम कट कर लेंगे छोटे-छोटे पीस में। अभी हमने कुछ Ingredients ले लिए इसकी चाट बनाने के लिए। तो सबसे पहले हमने चटनी ली है इमली की और Hari chutney जो कि Vrat की है। इसकी रेसिपी अगर आपको चाहिए तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। अब पहले हम ये Shakarkandi इसमें मिक्सिंग बाउल में डाल लेंगे। अब ये green chutney हमने इसमें ऐड की है, थोड़ी सी हमने इमली की चटनी ऐड की है। ये हमने लाल मिर्च, अगर आप लाल मिर्च नहीं खाते Vrat में तो हटा सकते हैं, थोड़ी सी काली मिर्च और थोड़ा sendha namak और थोड़ा जीरा पाउडर हमने इसमें ऐड किया है भुना हुआ। ये मूंगफली के दाने जो हमने रोस्ट करके क्रश कर लिए थे, थोड़े अनार के दाने हमने इसमें ऐड किए हैं। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम। मिक्स होने के बाद इसे हम एक सर्विंग बाउल में निकाल लेंगे। अगर आप ये बिना Vrat के बना रहे हैं तो इसमें आप चाट मसाला भी ऐड कर सकते हैं और sendha namak की जगह आप काला नमक यूज़ कर सकते हैं, उससे स्वाद और भी बढ़ जाएगा। तो है ना ये कितनी हेल्दी और tasty chaat जो कि बिना Vrat के भी हम बना सकते हैं और Vrat में भी इसे बना सकते हैं। जब भी आपका कुछ चटपटा खाने का मन होता है तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए क्योंकि ये हेल्दी भी है। ऊपर हमने थोड़ी सी इसमें आलू की सेव यूज़ की है। तो ये देखिए कितनी हेल्दी और टेस्टी और कम टाइम में बनने वाली हमारी रेसिपी तैयार है। तो अगर हमारी वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thank you for watching.